दृष्टांत और रहस्य कार्यक्रम में आपका हार्दिक स्वागत है। एक रहस्य का मतलब ही ढूंढना है। इस कार्यक्रम को आप ढूंढते हुए आए हैं, Youtube में देख रहे हैं, टीवी में देख रहे हैं। इस कार्यक्रम में भी आपको एक रहस्य मिलेगा। Let's welcome brother M D Jegan. Brother Jegan, welcome to the program.
धन्यवाद।
Luke को एक चिकित्सक के रूप में मैं कुछ अलग रूप से देख रहा हूँ। यूजुअली प्रिस्क्रिप्शन जो लिखते हैं वो जल्दी जल्दी लिखते हैं सारे डॉक्टर्स, पर ये जो डॉक्टर है बहुत एलाबरेटली सबको समझ में आए ऐसा कहा जाए तो जो भी पढ़े उनको भी समझ में आए ऐसा लिख रहे हैं। पर परलोक की जब हम बात करते हैं तो एक रहस्य की बात आती है, और अगर उस रहस्य को हमें समझना है तो कुछ विषयों को बेस और फंडामेंटली समझना है। आज हम इस parable में जो हम देखेंगे लूक चैप्टर तेरह में बहुत से रहस्य है, एक या दो नहीं, बहुत से रहस्य है। फंडामेंटली इस तेरहवें चैप्टर को हम कैसे समझेंगे?
देखिए, आपने शुरू में पूछा इसलिए कह रहा हूँ, बहुत से डॉक्टर्स ने जो प्रिस्क्रिप्शन लिखकर दिया है वो हमारे लिए रहस्य है।
हम्म, वो अलग बात ही है। हाँ हाँ
हम समझ ही नहीं पाते कि क्या लिखा है, पर फार्मासिस्ट अच्छे से जानता है, वो देखकर ही उन गोलियों को निकालकर हमें देता है।
जी, अच्छी तरह समझ में आता है।
इसलिए कुछ लोगों की हैंडराइटिंग कुछ लोग समझ पाते हैं तो कुछ लोग नहीं पाते। यहाँ पर लूका ने पवित्र आत्मा के द्वारा इसे लिखा। इसमें जो रहस्य छिपे हुए हैं, फार्मासिस्ट जैसे जानता है वैसे परमेश्वर ने कुछ लोगों पर इसे प्रकट किया है। इसके द्वारा वो चाहते हैं कि बहुत से लोग जान पाएं। दृष्टांतों के द्वारा ये रहस्य प्रकट किए गए हैं। मत्ती तेरह में प्रभु ने स्वयं कहा है कि हर दृष्टांत के पीछे बहुत से रहस्य छिपे हैं। तो इसी तरह से हर एक एपिसोड में हम देखते चले जा रहे हैं। परमेश्वर इसे हम पर प्रकट करते हैं। आज हम देखेंगे लूका तेरह से। लूका तेरह में देखिए वचन छह में। अब ये दृष्टांत कैसा है? ये तो निरंतर वाला दृष्टांत है। यहाँ पर वो अलग से बात कर रहे हैं, लेकिन यीशु के कहने के पहले कुछ घटना हुई थी और इस दृष्टांत के बाद में भी बहुत सी बातें होने वाली थी। अब देखिए, इन सब बातों के सेंटर पॉइंट के रूप में यहाँ पर उसने बताया है। यहाँ पर कोई भी कंफ्यूजन ना हो इसलिए पहले से बता दे रहा हूँ, तभी समझेंगे।
हम्म, बहुत भीड़ भी आती है वहाँ।
जी हाँ, यानी सबके आने के बाद में वो उनके बीच में ये बताते हैं।
बिगिनिंग में ही वो बात कर रहे हैं।
अगर यहाँ पर ये पूछे कि ये दृष्टांत क्या कहता है तो यहाँ पर शुरू में ही अगर पहली लाइन को हम देखें, इसे समझाने लगे तो समय कम पड़ेगा, क्योंकि यहाँ देखिए वो ये दृष्टांत बताते हैं। किसी की अंगूर की बारी में एक अंजीर का पेड़ लगा था, ये कहता है। देखिए, अंगूर की बारी में अंजीर का पेड़ लगाया गया था, ये तो ये विपरीत दिखाई पड़ता है।
जी हाँ। जी हाँ, यहाँ क्यों उसे लगा रहे हैं?
जी देखिए, दाख की बारी के बारे में जब भी आप देखें, जब हम दक्षिण भारत में जाते हैं तो बहुत सी दाख की बारियां वहाँ हैं।
जी हाँ।
इनकी गहरी जड़ें नहीं होती, पर ये बेल जैसी फैलती हैं। लेकिन अंजीर के पेड़ की जड़ें ऐसी स्ट्रांग होती है जो नीचे तक जाती हैं। ये अलग है, वो अलग है, दोनों अपोजिट हैं।
अंगूर की बारी में अंजीर का पेड़ लगा था। अब यहीं पर तो ये सवाल है, अगर अब इसे लेकर इसे समझाना है तो इसके लिए पहले जानना होगा कि दाख की बारी क्या है, दाख की बारी किसके बारे में बताती है और अंजीर का पेड़ वहां क्यों आया, उसका कारण क्या है, ये हम बाद में देखेंगे। पहले तो हम ये देखेंगे कि दाख की बारी क्यों लगाई जाती है। यशायाह में देखिए अध्याय पाँच में पहले वचन में परमेश्वर एक बात के बारे में कहते हैं।
ये आइसाया जो है ये बहुत ही मुख्य व्यक्ति है, है ना? क्योंकि क्राइस्ट जब पढ़ते हैं तो सिनेगॉग में उस टेंपल में आइसाया को ही पढ़ते हैं।
यशायाह की विशेषता क्या है पूछे तो, यानी यशायाह की किताब की विशेषता मसीह के जन्म से लेकर मसीह के मिलेनियम तक यहाँ पर है। इस तरह की भविष्यवाणी की किताब आप और कहीं नहीं देख सकते हैं।
तो लगभग हमें अगर बाइबल को ठीक तरह से समझना है तो आइसाया को स्टडी करना बहुत मुख्य है,
यदि आप यशायाह की पूरी किताब पढ़ते हैं तो मसीह किस तरह से कुंवारी के द्वारा जन्म लेंगे, यहाँ से शुरू करके उसकी मृत्यु तक, उसके हजार साल के राज्य तक सारी बातें यहाँ पर बताई गई हैं।
उतना डिटेल है।
जी हाँ, न्याय के बारे में भी बताया। केवल यशायाह की किताब ही है जो सारी बातें बताती है, समझाती है।
तो तो उस हद तक उस Secrets को अगर वो ले रहे हैं तो वो किस हद तक स्पिरिचुअल होंगे, है ना?
अब देखिए यहाँ पर यशायाह के समय तक, जी
जी हाँ, ये बहुत बड़ी बात है, लेकिन वो किस हद तक वो Secrets को अंदर ले रहे हैं ये
देखिए पहले पांच अध्यायों तक यशायाह ऐसा नहीं था, सामान्य भविष्यवक्ता जैसे था, इसराइल के भविष्यवक्ता जैसे थे, बिल्कुल वैसे ही था।
हम्म जी हाँ,
पांचवें अध्याय से यशायाह तो पूरी तरह बदल गया।
उसमें भी एक और डायमेंशन में जा रहा है।
देखिए यहाँ पर वो भविष्यवक्ता के अगले लेवल पर गया और यहीं पर हम यशायाह में बहुत बड़ा बदलाव देखते हैं। बड़ा बदलाव आया। अगर देखें तो उसके बाद में जितने भी विषय पर उसने बताया वो असाधारण थे।
तो उन्होंने कितना हद तक सेक्रीफाइस किया है उसे उसे रिसीव करने के लिए, हाँ, है ना?
सामान्य रूप में अगर कहे तो यशायाह भविष्यवक्ता की किताब में कुल छियासठ अध्याय हैं।
जी हाँ,
यशायाह में इतने अध्याय ये क्या बताते हैं पूछे तो ये छियासठ अध्याय तो छियासठ किताबों का पूरा सार है कह सकते हैं। यशायाह में छियासठ अध्याय है ना, पूरी बाइबल में देखिए छियासठ किताबें हैं, उसका पूरा सार इस किताब में है।
जी।
यानी इस हद तक कि मैं यशायाह के बारे में अपने संदेश में कहता हूं, हमने यशायाह की किताब का बहुत अलग तरह से उपयोग किया। कैसे पूछे तो उसने भविष्यवाणी बताने के लिए खुद को भविष्यवक्ता के रूप में रखा। जैसे जनवरी के महीने के लिए भविष्यवाणी का वचन होता है, ज्यादातर वचन देखे तो यशायाह से आते हैं। इसमें इतने प्रतिज्ञा के वचन हैं, यानी इस तरह से उसका उपयोग किया गया है।
उसके अलावा हम बहुत सारे विषय को देख नहीं रहे हैं,
हाँ देखिए, इससे भी परे इसमें और भी गहराई है। इन छियासठ अध्यायों को हम छियासठ किताबों में देख सकते हैं। इतने विषय यहाँ यशायाह में हैं।
तो इस इस parable के लिए हम वहाँ चलेंगे।
इस दृष्टांत के लिए हम यशायाह से देखेंगे। देखिए पांचवें अध्याय में यशायाह को परमेश्वर ने एक प्रकाशन दिया। इस पल बस मैं आपको ये बताकर आगे बढ़ूंगा, क्योंकि अभी हाल ही के दिनों में देखिए ऐसे लोग हैं जो कि वचन को लेते हैं और वो क्या कहते हैं, पुराने नियम की ज़रूरत नहीं है कहते हैं। इन दिनों में ऐसे लोग बढ़ते जा रहे हैं। पुराना नियम खत्म हो गया, नया नियम आ गया है, तो फिर अब हम पुराने नियम के बारे में क्यों कहे कहते हैं। अगर शुरू से ही आप सभी प्रोग्राम को देखें तो नए नियम और पुराने नियम में संबंध है, हम यही कहते हैं।
जी, लिंक आते ही रहे।
इनमें लिंक है, हम यही तो कह रहे हैं। यानी प्रकाशित वाक्य और दानियल, इन दोनों का हमने अध्ययन एक साथ में किया था। इसी तरह से यशायाह और दूसरे विषयों को जो हम देखने जा रहे हैं, हम दर्शकों को इसके बारे में ज़रूर बताएँगे। पुराने नियम के बारे में जो भी हो, वहाँ जो भी कुछ कहा गया उसे क्या नहीं करना है, अनदेखा नहीं करना है। देखिए, अभी हमारे पास फुलफिल्ड बाइबल है, उनके पास अधूरी थी इसराइल में, व्यवस्था दी थी, हमारे हाथ में परमेश्वर ने पूरी बाइबल दी है। इन दोनों को जोड़े तो समझेंगे। देखिए, यशायाह अध्याय पाँच तक यहाँ पर हम देखते हैं कि दाखलता क्या है, परमेश्वर ने बताया है। अब मैं अपने प्रिय के लिए और उसकी दाख की बारी के विषय में गीत गाऊँगा। मेरे प्रिय की एक दाख की बारी थी पाँच एक में।
जी हाँ।
अब वचन सात में देखिए, ये बताता है कि दाख की बारी क्या है, क्योंकि सेनाओं के यहोवा की दाख की बारी तो इसराइल का घराना है। इंग्लिश में पढ़िए।
For the vineyard of Lord of the host is the house of Israel and the men of Judah.
हाँ, house of Israel lineage, यानी उनका वंश, जैसे कि जीनोलॉजी कहते हैं, हम तो वंशावली कहते हैं, यानी इसराइल और उसके जो गोत्र हैं वही दाखलता है।
Lineage, उनका जो वंश है, हाँ, वो अब्राहम प्रॉमिस से आ रहा है।
अब्राहम की प्रतिज्ञा में ये सब आते हैं, यानी अब्राहम के परिवार से देखिए आगे इसहाक तक और याकूब, देखिए ये तीन लोग अलग हैं, यानी ये तीन लोग यानी तीन पार्ट हैं।
The God of Abraham, Isaac, Jacob.
देखिए इन तीन लोगों से जो प्रतिज्ञा की गई थी ये आज भी अस्तित्व में है। इन तीनों के ही नाम क्यों है, इसके पीछे एक कारण है। इनके बाद में यहूदा का नाम क्यों नहीं आया? याकूब के बाद उसका बेटा यहूदा था ना, यूसुफ का भी नाम नहीं, इन तीनों का ही नाम क्यों दिया है?
जोसेफ ही तो नहीं आया ना,
देखिए इन तीनों के द्वारा ही परमेश्वर की योजना आई।
उसमें भी एक रहस्य था।
इनमें रहस्य है। यही वो बुनियाद है जिस पर बाइबल की सारी प्रतिज्ञाएँ आधारित हैं। उससे कहा गया कि तू उस देश में जा, इसहाक से कहा गया कि तू इस देश से मत जा, याकूब से कहा कि जाकर आ। देखिए इन तीन प्रतिज्ञाओं के पीछे तीन बहुत ही महत्वपूर्ण रहस्य हैं। अगर उसे पढ़े तो यह और भी दिलचस्प हो जाएगा। देखिए जब हम इन रहस्यों के अध्ययन करते हैं तो हम उतने उत्साहित होते जाते हैं। इतना खजाना प्रभु ने बाइबल में रखा है। अब यहाँ दाख की बारी, दाख की बारी देखते हुए इस दाख की बारी में अंजीर का पेड़ क्यों लगाया गया है, यह पहला सवाल है।
जी हाँ, जी हाँ, ये बहुत अलग है।
यही फर्क है, दाख की बारी में दाख ही लगाएँगे ना, यानी दाख की छोटी बेलें लगाते हैं।
जी हाँ,
अब दाख की छोटी बेलें लगाई गई हैं, वहां पर अंजीर का पेड़ क्यों लगाया गया है? दाख की बारी इसराइलियों के बारे में बताती है। देखिए शुरू से ही हम इसराइलियों के वंश के बारे में चर्चा कर रहे हैं। सामान्य रूप में जो इसराइली हैं, यानी न्यायियों की किताब पढ़े तो आप इस बात को अच्छे से समझ पाएंगे। वो परमेश्वर के लिए विश्वास योग्य थे, केवल कुछ समय के लिए, 10 साल, 20 साल या 30 साल के लिए।
हम्म।
उसके बाद थोड़ा थोड़ा करके परमेश्वर से दूर चले गए। फिर परमेश्वर ने क्या किया? परमेश्वर ने भविष्यवक्ताओं को भेजा और उन्हें बताया कि उन्होंने क्या गलती की है, उन्हें बता दिया। उसके बाद उसने क्या किया? दूसरों को सौंप दिया, मिद्यानी, कनानी, पलिश्ती, इन सब के हाथों में सौंप दिया निरंतर।
लगातार आ रहे हैं।
तो 10 साल तक वो पीटे गए। तब वो वहां पर पुकारने लगे। पुकारने के बाद में रक्षक आया, यिप्तह, शिमशोन, उसके बाद में गिदोन और ये सब आए। फिर 10-20 साल तक वो अच्छे रहे, फिर से परमेश्वर से दूर गए और फिर से वापस आए। देखिए, इस तरह का रूटीन काम हो गया जो उनके बीच में होने लगा। केवल इसराइल में नहीं, हमारे साथ भी यही होता है। हमें परमेश्वर ने कहा, कहिए कि 3 या 4 महीने अच्छे रहते हैं, 1 महीने 6 महीने तक, पर फिर पुराने मार्ग पर जाते हैं। फिर से परमेश्वर अपने संदेश के द्वारा हमें जगाते हैं, तो कुछ समय के लिए हम अच्छे रहते हैं, उसके बाद में फिर से उसी मार्ग में जाते हैं। फिर हम परमेश्वर से पूछते हैं, मेरे साथ ये क्यों हो रहा है? फिर प्रभु हमें जगाते हैं। देखिए, इस तरह की बातों को आप हमेशा होते हुए देखते हैं, क्योंकि हम मिट्टी है। परमेश्वर हमें याद दिलाते हैं, हर एक के साथ ये होता है। तो इसराइलियों के साथ में परमेश्वर ने कई साल तक ऐसे ही किया, 2000 साल से भी ज्यादा समय से, अब्राहम से लेकर मसीह के आने तक ये मौका उन्हें बार बार दिया गया, और वो तो कई जगह पर इस मौके को बार बार चूकते चले गए। एक बार क्या हुआ, 70 साल की बंधुआई में भेजा, किसे सौंपा? नबूकदनेस्सर को सौंप दिया।
जी हाँ।
नबूकदनेस्सर की बंधुआई में 70 साल तक रहे, यानी उन्हें बहुत यातनाएं दी गई, आराधना की जगह जला दी गई, सब कुछ नाश हुआ। फिर से वापस आए, 3 भाग में आए, नेहमिया, एज़रा, जरुब्बाबेल। 3 भाग में वो वापस आए, वापस आकर फिर से बदल गए और 400 साल तक वैसे ही रहे।
हाँ जी।
मसीह के आने तक देखा जाए तो धीरे धीरे वो पूरी तरह बुरे हो गए, पूरी तरह से बदल गए। तो मसीह अंत में उन्हें यहाँ पर एक मौका देते हैं, मन फिराओ क्योंकि परमेश्वर का राज्य निकट है। इस तरह से मसीह के आने पर भी इन्होंने क्या नहीं किया? परमेश्वर उनके सामने खड़े थे पर वो समझ नहीं पाए।
नहीं समझे।
फिर आखिर में परमेश्वर ने क्या किया? यहाँ पर दाख की बारी में 5वें अध्याय में इस तरह बताया है, मैं उसके कांटे वाले बाड़े को उखाड़ दूंगा कि वो चट की जाए और उसकी दीवार को ढा दूंगा कि वो रौंदी जाए, मैं उसे उजाड़ दूंगा, वो न तो फिर छांटी और न खोदी जाएंगी, उसमें भांति भांति के कटीले पेड़ उगेंगे, मैं मेघों को भी आज्ञा दूंगा कि उस पर कि उस पर जल न बरसाए। इस तरह परमेश्वर ने जो कहा ये इसराइलियों के लिए कहा है।
बहुत ही स्ट्रांग है।
2000 साल से वो ऐसे ही थे। मसीह के बाद में 1948 तक यही उनकी दशा थी। वो पूरी तरह से बिखर गए थे।
प्रॉफिट्स लगातार आके इतने सारे वार्निंग देने के बावजूद भी क्या हमारा हृदय इतना सख्त हो गया? ऐसा ही कुछ कुछ समझ में आ रहा है हमें।
देखिए, समय समय पर परमेश्वर मुझे संदेश देते हैं जो मैं बताता हूं। मुश्किल के समय हम परमेश्वर के सामने सच्चे होते हैं।
हम्म।
परेशानी में होते तो परमेश्वर को पुकारते हैं, मुश्किल में परमेश्वर को पुकारते हैं, ज़रूरत में पुकारते हैं, लेकिन जब हम आशीष पाते हैं तो ये सब नहीं करते हैं।
अच्छी आशीष पाने के बाद, परमेश्वर से कुछ पाने के बाद क्या हम उसकी स्तुति करते हैं? जब दो गुना आशीष हमें मिलती है तो क्या हम दो गुना परमेश्वर की स्तुति करते हैं? देखिए, यहूदियों में एक आदत है, यहूदियों की पीढ़ी में एक आदत है, वो क्या है? खाने से पहले प्रार्थना करते हैं।
जी हाँ।
क्या आप ऐसा करते हैं? क्या हम ऐसा करते हैं?
आमतौर पर कर रहे हैं।
वो खाने के बाद प्रार्थना करते हैं।
अच्छा, तो वो भी एक,
परमेश्वर ने हमें अच्छा भोजन दिया, इसलिए धन्यवाद करते हैं। खाकर उठने के पहले वो धन्यवाद की प्रार्थना करते हैं। क्या हम ऐसा करते हैं? देखिए, यही तो हमें फर्क है। खाने के पहले प्रार्थना करते हैं, लेकिन खाने के बाद में, भोजन करने के बाद हम धन्यवाद की प्रार्थना नहीं करते हैं। ये यहूदियों की एक आदत है। मैं इसे किस तरह से देखता हूँ, आशीष आने तक हम बहुत प्रार्थना करते हैं, पर आशीष मिलने के बाद हम प्रार्थना नहीं करते हैं। और फिर क्या होता है देखिए, दिनों दिन इस तरह से हम परमेश्वर से दूर होते हैं,
तो वो ब्लेसिंग खुद ही प्रभु से दूर होने के कारण हो जाता है।
अलग होते। इसलिए परमेश्वर हमें बार बार क्या कहते हैं, पुराने नियम में और नए नियम में भी हमारी भलाई के लिए देखिए परमेश्वर बार बार इस तरह से कहते हैं कि आज की रोटी तू आज हमें दे। जैसे हमें अतिरिक्त मिलता है तो यह अतिरिक्त आते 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 हम उस पर्याप्त को बचाने के पीछे पड़ जाते हैं। मन्ना ज़्यादा जमा नहीं करना उनसे कहा गया। अगर उसे जमा करते तो वो उसे एक बर्तन में जमा करते थे, जमा करके रखते तो उसमें कीड़े लग जाते, उसमें से बदबू आती।
उसे स्टोर कर रहे हैं,
स्टोर करने में ही तो समस्या आती है। अब देखिए, प्रैक्टिकली कहे तो जब फ्रिज नहीं था तो लोग कम बीमार पड़ते थे। फ्रिज बढ़ते गए वैसे बीमारियां बढ़ती गई, फ्रेशनेस चली गई।
फ्रेशनेस चला गया।
आज भी बिल्कुल ऐसे ही है, जैसे आशीषें बढ़ती जाती हैं तो हैंडल करना आना चाहिए।
मतलब आशीष नहीं चाहिए ऐसा नहीं है, लेकिन जैसा कि आप कह रहे हैं फोकस शिफ्ट होते होते और जिसे हमें पूछना चाहिए वो सही तरह से पूछे तो सारे प्रॉब्लम सॉल्व हो गए।
बस यही तो बात है। इस ग्लास में काफी पानी है, यानी ठीक है, अच्छा है, मेरे लिए पर्याप्त पानी यहाँ पर है। यहाँ चार जग भर के पानी रखे तो निश्चय वो समस्या होगी। अब देखिए क्या होता है। देखिए दाऊद और सुलेमान के बीच का फर्क देखिए। दाऊद के लिए ये बड़ा प्लस पॉइंट है, बड़ी मुश्किलों से वो ऊपर उठा था।
जी हाँ,
जब आशीष आई तो वो आशीषों के पास नहीं भागा, परमेश्वर के साथ खड़े रहा।
जी हाँ, प्रभु के पक्ष में ही बिल्कुल स्पष्ट है।
बिल्कुल, इसलिए बड़ा राजा होने पर भी उसने पूछा, परमेश्वर मेरे लिए इतना ज्यादा क्यों दिया?
हाँ, स्पष्ट है। जी हाँ, बार बार मैं यहीं से आया हूँ प्रभु, ये हाँ,
हमेशा याद करते रहा। अब आप शाऊल को ही लीजिए या फिर सुलेमान को लीजिए, वो इतनी मुश्किलों से ऊपर नहीं आए थे। शाऊल तो धनी था, वो अपनी गधियां ढूंढने के लिए निकला था।
हम्म, हम्म, जी जी हाँ,
उस जमाने में ये बेंसकार जैसे थे, वो उन्हें ढूंढने निकला था, धनी घर से था। जब वो वहां से आ रहा था, उसने इस महत्व के ऊपर ज्यादा फोकस नहीं किया, अलग ही एंगल में चला गया।
जी, उनका एंगल ही बदल गया। हम्म,
वो परमेश्वर के बजाय आशीष पर फोकस करने लगा। शाऊल ने अमालेकियों की भेड़ बकरियों को देखा, उसने भेड़ बकरियों को महत्व दिया, प्रभु के वचन को महत्व नहीं दिया।
हम्म, जी हाँ। और वैसे ही सोलोमन भी अपने पिता का जो है वो सब देख रहे हैं, लेकिन पर उसके बाद भी वो
आशीष को देखा, उन आशीषों को देखते रहने के बाद बड़ा महल बनाया, बुद्धिमान था। सब लोग कहते थे कि इसके जितना बुद्धिमान और कोई नहीं है। ये बात सब सच है। अगर वो ये जानता कि ये सब परमेश्वर के कारण है और परमेश्वर को महिमा देता तो आशीष को संभाल पाता।
तो वो सेफ रह जाते हैं।
फिर से कहता हूं कि आशीषों को कैसे संभाले किसी को पता नहीं।
देखिए, आज भी इस्राएली लोगों की बड़ी समस्या है। परमेश्वर ने सबके सामने उन्हें बहुत आशीष दी है। दुनिया में सुलेमान के समय के जैसे गोल्डन पीरियड कभी नहीं रहा।
Best period.
Best period
सोना भी बहुत कॉमन हो गया ऐसा कहते हैं।
यानी इतना भरपूरी में था कि उसके लिए एक नगर बनाना पड़ा।
जी, वो कितना बड़ा आशीर्वाद है सोचिए।
ये कितनी बड़ी आशीष है। हमारे पास जो कुछ भी अतिरिक्त है उसे अलमारी में रख देते हैं, यानी अलमारी की जगह पर उसने एक नगर बना दिया।
लेकिन वही सालोमन जब सभोपदेशक लिखते हैं तो वो सब कुछ अनुभव करने के बाद कुछ भी नहीं है इस कॉन्सेप्ट में आगे है, है ना?
जी देखिए, यही तो सत्य है। <laughs> सबका अंतिम सत्य तो यही है।
जी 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 जी।
एक बहुत बड़े साइंटिस्ट थे जिन्होंने जीवन भर बाइबल के विरुद्ध में ही लिखा था। बहुत से लोगों को उन्होंने बाइबल से पीछे हटा दिया, यानी कोई सृष्टि नहीं हुई, ये तो बस ऐसे इवोल्यूशन से आए इस तरह से कहा। अब वही साइंटिस्ट अपने जीवन के अंत में क्या कहता है कि बाइबल बिल्कुल सही है। देखिए, आखिर में जब वो इंटरव्यू के लिए गए थे, उनके हाथ में बाइबल थी और वो इब्रानी की पत्री में से पढ़ रहे थे। इंटरव्यू में आए लोग हैरान हो गए थे। उन्होंने पूछा, देखिए, आप तो बाइबल पढ़ रहे हैं, हम इसलिए आए क्योंकि आप बाइबल के विरुद्ध में कहते हैं। तो इन्होंने उनसे कहा, एक दिन मैंने एक संदेह उठाया था और उसके कारण बहुत से लोग बदल गए थे, लेकिन सत्य तो इस बाइबल में है। इसी तरह से देखिए, अंत में अंत में हम आखिर में कहाँ पर जाएंगे, बाइबल में ही देखेंगे।
इसमें एक और बात हम देख रहे हैं आइज़ाया पाँच में एक तरफ प्रभु कह रहे हैं कि ऐसा होगा, ये हमें वार्निंग वार्निंग कर रहे हैं। इसमें मेरा एक और नज़रिया है, आप सही है कि नहीं बताइए। प्रभु ये लिख रहे हैं ना कि मैंने इसको लगाया है, तो उनका जो उनका मन कितना दुख पहुंचा होगा, ये जब मैं सोचता हूँ तो वो एक वो उनके अंदर कितना प्रेम होगा और कितना प्रेम से कह रहे हैं कि मैं इसका उम्मीद कर रहा था, मैंने इतने लोगों को भेजा, तो वो भी है ना इस ऐसा के अंदर
जी हाँ, देखिए, इसके पीछे में एक
गॉड्स लव ही मैं यहाँ पर पॉइंट आउट करना चाहता हूँ।
ये तो है, देखिए, परमेश्वर का प्रेम, यानी वो तो प्रेम है, परमेश्वर प्रेम है। इसके पीछे एक और बात है जिसके बारे में हमें सोचना है, और वो ये है, मैं एक योजना के साथ बुलाया गया, उद्देश्य के साथ बुलाया गया।
करेक्ट,
कहिए, आपका भी एक बहुत बड़ा सपना होगा, कोई योजना है, हालांकि आप और मैं इसे पूरा करना चाहते हैं।
एक प्लान है। हम्म,
ये कहाँ पर गलत हो जाता है? देखिए, गलत होना एक अलग बात है, हम उस प्लान को पूरा नहीं कर पाते, डिस्टर्ब हो जाता है, हमें उस प्लान को मॉडिफाई करना पड़ता है, रीशेड्यूल करना है,
हाँ, वो एक तरफ प्लान ही डिस्टर्ब हो रहा है, तो प्रभु का जो राज्य है वो खुद ही मिस हो रहा है, बदल रहा है।
वो पूरी तरह बदल जाता है और उसके लिए आप कारण हो जाते हैं। यही तो यहाँ पर लिखा है। यहाँ पर इस जगह इसराइली इसराइल को रखकर परमेश्वर केवल इसराइल को आशीष देना चाहते हैं, ये प्रभु की योजना नहीं।
जी, वर्ल्ड
वो क्या कहते हैं, मैं जो कह रहा हूं उसे करने के लिए इसराइली लोग तैयार हैं, इसलिए परमेश्वर ने उन्हें वो दिया। अब उनके लिए काम क्या था कि इसे लेकर पूरे संसार में जाए और सबको बताए कि परमेश्वर स्वर्ग का राज्य स्थापित करना चाहते हैं। यह आज्ञा इसराइलियों को दी। उनके बारे में उसने कहा कि वो राजपदधारी याजकों का समाज है, सेपरेटेड, पूरे संसार में जाकर उन्हें मेरे निर्देश बताओ।
सेपरेटेड।
इसी काम के लिए इसराइलियों को चुना गया था।
पिछले 2000 साल से वो अपनी इस योजना को पूरी नहीं कर पाए हैं। कुछ समय काल तक तुम मुझसे लो इस दशा में थे, जैसे कि अब्राहम था, इसहाक ऐसे ही था, लेते गए लेते गए लेते गए लेते गए।
रिसीव किए।
कब तक वो लेते चले गए? मूसा के समय तक, कहिए यहोशू के समय तक लेते गए। एक समय में, एली के समय में, शमूएल के समय में वो सब दूर चले गए।
कहने की नहीं चाहिए।
कहने लगे नहीं चाहिए, परमेश्वर हमारा राजा है, ये हमें नहीं चाहिए। कहा एक समय मूसा ने कहा वो नहीं चाहते कि परमेश्वर उनसे बातें करें।
वो तो डायरेक्ट रिबेलियन के जैसा हो गया।
तो देखिए जो योजना थी वो बदलती गई। आपने एक और बात कही, उसकी योजना बदल गई, लेकिन उन्हें वापस लाने का कारण तो उसका प्रेम है।
हाँ वही तो मैं कह रहा हूँ, उस हद तक उस वर्ड्स में वो कितना दुख उठाकर वो लिख रहे हैं वो एक तरफ, मैं तुमसे प्रेम करता हूँ ये भी उसके अंदर है।
ये यहाँ है। क्या हुआ अगर आप ये पूछे तो देखिए एक जगह पर परमेश्वर कहते हैं मैं बाढ़ा हटा दूंगा।
जी जी, बहुत ही भावनात्मक है।
हाँ देखिए यहाँ पर वो कहते हैं मैं मेघों को आज्ञा दूंगा कि उस पर जल न बरसाए। यानी देखिए 1948 में इसराइलियों के वापस आने तक लगभग 100% वो तो रेगिस्तान जैसे बन गया था, कोई वर्षा नहीं हुई। प्रभु कहते हैं जिस देश से मैं प्रेम करता हूं उसे अपनी आंखों के सामने उजाड़ देना कितनी बड़ी बात है, उसे कितना दुख हुआ होगा।
उन्हें कितना दुख हुआ होगा,
यानी देखिए इस दाग की बारी के बाढ़े को तोड़कर उसने दूर किया और क्या कहते हैं कि वो चट की जाए। इसका अर्थ क्या है कि जानवर आ जाए और इसे खा ले। ऐसा कोई देश नहीं जिन्होंने इसराइलियों को न्योता नहीं दिया है। ये तो निरंतर हो रहा है।
लगातार हो ही रहा
एक भी ऐसा देश नहीं जहां पर इसराइलियों की हत्या नहीं की गई। बाकी और कोई देश नहीं जहां पर उनकी हत्या नहीं की गई। केवल एक ही देश है जहां उनकी हत्या नहीं की, इंडिया में। इसराइल के पीएम ने कहा है पूरे संसार में एक ही देश है जहां पर इसराइली लोगों का खून नहीं बहाया गया, वह हमारा भारत देश है। देखिए इस तरह से पूरे संसार में उनका खून बहाया गया। प्रभु ने कहा था उनकी हिंसा की जाएगी, उनके साथ सब कुछ किया गया, फिर भी परमेश्वर कहते हैं ऐसी दाग की बारी में अंजीर का पेड़ लगाया गया। इस तरह है।
हम्म, इस अंजीर के पेड़ को
अब ये अंजीर का पेड़, ये तो दूसरा पार्ट है।
दूसरा भाग। हाँ।
अंजीर का पेड़ कौन है?
हाँ,
देखिए इसके लिए दो विवरण हैं।
अंजीर का पेड़ कौन है और ये क्यों है?
क्यों अंजीर का पेड़, यानी
आ, क्योंकि इस तरफ मस्टर्ड सीड्स दिया गया है एक और एक और parable में, राई के समान विश्वास।
विश्वास।
तो एक एक जगह पे कुछ बोलते हैं तो वो उदाहरण के साथ ही बोलते हैं।
जी देखिए हमने इसके बारे में कहा है जब हमने राई के दाने के बारे में बताया था पिछली बार, यहाँ अंजीर का पेड़ लगाया गया।
जी हाँ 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 हाँ।
अंजीर का पेड़ क्यों लगाया गया? अंजीर का पेड़ कौन है? अगर इसे देखना है तो इसके बारे में दो विवरण है जो बाइबल के विद्वान बताते हैं। हमें समझ में आए इस तरह से मैं कहूंगा। अंजीर का पेड़ लगाया गया इस तरह से कहा है तो ये अंजीर का पेड़ तो इसराइल देश के बारे में की गई भविष्यवाणियां हैं। उदाहरण के लिए कहे तो यिर्मयाह 24:5 में यहूदियों को अंजीर का फल कहा गया है और देश अंजीर का पेड़, इसे अंजीर के पेड़ जैसे देखा गया। अब इस अंजीर के पेड़ के बारे में यह अन्य जातियों का समय है, जेंटाइल्स।
जेंटाइल्स।
अब देखिए दाग की बारी में अंजीर का पेड़ लगाया गया, इसका अर्थ है अन्य जातियों के समय को भी परमेश्वर ने यहाँ जोड़ दिया।
ओके,
यानी उन्हें जो मौका दिया गया था उन्होंने उसे खो दिया। जब उन्होंने इसे खो दिया तो उन्होंने क्या किया, इसकी जगह पर उन्होंने अल्टरनेट बात रखी, इन्हें लाकर रख दिया है, अंजीर का पेड़ लाया है। और इसलिए और भी अगर गहरे रूप में कहा जाए तो दाख की बारी, ये क्या है, ये एक वाचा है।
कवेनेंट।
दाख की बारी या दाखरस लेकर दिया गया, ये तो वाचा है। अब देखिए उस वाचा में अन्य जातियों को लाया गया है।
हम्म, तो वो जेंटाइल्स क्या हम ही हैं?
हम लोग अन्य जाति से हैं, उसने हमें अंदर लाकर लगाया है।
हाँ जी हाँ,
इन्हें लगाकर क्या ये फल देता है, ये देखेंगे कहाँ। ऐसा क्यों, वो फल नहीं दे रहे थे, तो ये मौका हमें दिया गया है।
तो इस चांस को हमें दे रहे हैं।
रोमियो में पौलुस स्पष्ट बताता है, हमें मौका देने के लिए उन्हें नम्र होने की अनुमति नहीं दी गई।
ओ, तो वैसा भी एक एंगल
इस एंगल से पौलुस कहता है, देखिए वो उन्हें आज्ञा भंग करने से निश्चय ही रोक सकते थे, क्योंकि वो सर्वशक्तिमान हैं, वो जो भी चाहे वो जो भी चाहे उसे कर सकते हैं।
ऑलमाइटी।
देखिए इस समय यानी संसार के अगुवे इस तरह कहते हैं, मैंने जो सोचा वही होना है, और वो वैसे ही करते हैं, अंत में नाश हो जाते हैं। लेकिन जब परमेश्वर सोचे तो वो सौ प्रतिशत कर सकते, उसमें इतनी सामर्थ्य है। लेकिन जब वो गलत करने के लिए गए तो उस समय उन्हें गलत करने की अनुमति दे दी गई। हाँ ठीक है, वो चाहे तो उन्हें मारकर वापस ला सकते थे। ठीक है तुम जाओ, मैं दूसरों को मौका देता हूं, मैंने तुम्हारे लिए काफी समय राह देखी।
हम्म, तो उसमें भी एक और रहस्य है ना, तो वो जब सीड्स रखते हैं तो बहुत भी वीड्स आते हैं, तो कहते हैं ना दोनों को छोड़ दो।
हाँ, दोनों को बढ़ने दो, ये अलग दृष्टांत है, उसे हम आगे कभी देखेंगे, क्योंकि आपने इन्हें जोड़ने के लिए कहा है।
<laughs> हाँ रहस्य जी हाँ ज़रूर। हम्म हम्म हाँ
इसे कनेक्ट करके हम अगली बार इसे देखेंगे। ये तो बहुत ही अच्छा है क्योंकि इसमें पांच काल समय दिए गए हैं।
जी
तो यहाँ वो अन्य जातियों को भीतर लेकर आ रहे हैं, उन्हें लाकर उन्हें यही रहने दो, इन्हें भी एक मौका दो, देखते हैं इस साल क्या ये फलवंत होगा।
जी हाँ।
इस तरह कहकर इस्राएलियों के समय को अन्य जातियों के समय के साथ में मिला दिया है। यही दाख की बारी और अंजीर का पेड़ है।
हम्म, तो इसे इसे हमें समझना, तो वो सीक्रेट वहीं पर है ना,
यही रहस्य है। अंजीर का पेड़ लगाया मतलब वो अंदर आए।
हम अंदर आ गए
अंजीर का पेड़ लगाया और ये अंजीर का पेड़ फल देता है क्या, देखेंगे कहाँ। ठीक है, अब देखेंगे अंजीर का पेड़ कहाँ से आया। ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात है।
एक एक फाउंडेशन में। एक चीज़ बहुत ही स्पष्ट है, for God so love the world.
Exactly hundred percent.
तो सबको उन्होंने वो जिम्मेदारी दी है, ये तो स्पष्ट है।
देखिए, मसीह ने सारी आज्ञाओं को एक आज्ञा में रखा है, परमेश्वर से प्रेम रखो और सभी से प्रेम रखो। देखिए तीस मिनट का प्रोग्राम एक लाइन में हम कह सकते हैं, परमेश्वर ने जगत से प्रेम रखा, और ये प्रेम ही सबसे महत्वपूर्ण है।
वर्ल्ड।
अब समस्या कहां पर आती है अगर ये पूछे तो, प्रेम सब बातें सह लेता है, प्रेम धीरज धरता है, इस तरह से वचन है। अब सब कुछ प्रेम ने ले लिया है।
कारण क्या है? देखिए, वो प्रेम चला गया है, चाहे ये माता-पिता के बीच का हो या बच्चे और माता-पिता के बीच में हो, चाहे ये भाई और बहन के बीच में हो या फिर दोस्तों के बीच की बात हो, इसमें मेन मिसिंग क्या है पूछे तो यहाँ पर प्रेम की कमी है।
वो लव is missing,
इसलिए अंतिम समय में वचन कहता है कि प्रेम ठंडा पड़ जाएगा। अब प्रेम ठंडा पड़ चुका है, लेकिन एक और आखिरी बात मैं बताना चाहता हूं, परमेश्वर का प्रेम कभी ठंडा नहीं पड़ता, वो कभी बदलता नहीं।
वो बिल्कुल बदले नहीं।
अभी भी परमेश्वर हमसे प्रेम करते हैं।
अभी हम ये फिग ट्री के बारे में बात कर रहे थे, लगता है अभी शुरू हुआ। अगले एपिसोड में इस सीक्रेट को पाने के लिए ही दर्शक इस कार्यक्रम को देख रहे हैं, बहुत जगह पर देख रहे हैं, बहुत से गांवों में देख रहे हैं, बहुत सी जगह मीटिंग्स में जाते वक्त कह भी रहे हैं। अगले एपिसोड में क्या उम्मीद कर सकते हैं, क्या मिस हुआ है?
यहाँ ये अंजीर का पेड़ लाया गया, ये पेड़ कहाँ से लाया गया, ये कहाँ से आया, क्यों इसने शुरू में फल नहीं लाए?
जी हाँ, हाँ, कहाँ से आया?
ये कहता है मैंने तीन साल देखा इसने कोई भी फल नहीं लाए हैं।
करेक्ट
दाखलता से दाख नहीं मिली इसलिए इसे लगाया, इससे भी फल नहीं मिल रहे हैं, तो इसके बाद में क्या न्याय होगा, इन दोनों का क्या न्याय होगा, अगली बार इसी के बारे में हम देखेंगे इसी पर।
जी, तो इसे हम्म, और जैसा कि आपने कहा इसमें हमें और भी कितना ध्यान देना चाहिए ये भी इस parable में है। अगले एपिसोड में इस parable को और भी आप डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे। इस कार्यक्रम में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगले एपिसोड के लिए दर्शक ही नहीं मैं भी वेट कर रहा हूँ। Will meet you again in another interesting episode of secret of the parables. इस कार्यक्रम में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
नमस्कार। दृष्टांत और रहस्य इस कार्यक्रम को देखने के लिए धन्यवाद। इस कार्यक्रम के माध्यम से प्रभु के राज्य के रहस्य को आप जाने होंगे, यह हमारा विश्वास है। इस कार्यक्रम को बहुत से लोगों के साथ साझा करें।